GST portal पे अभी इन्होंने हाल ही में काफ़ी सारे सुधार किए हैं, जिसका सीबीआईसी की तरफ से ये एक इन्फॉर्मेशन भी आई है कि क्या-क्या उन्होंने सुधार किए हैं जो अभी हम प्रॉब्लम फेस कर रहे थे, चाहे वो रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड हो या composition service, composition scheme opt करने से रिलेटेड हो, ऑप्ट आउट करने से रिलेटेड हो या ओटीपी से रिलेटेड हो या पोर्टल की capacity इंक्रीज करने से हो। तो पहले हम बात करते हैं रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड क्या-क्या इन्होंने सुधार किए हैं, सिस्टम पे क्या-क्या अपडेशन लेके आए हैं। तो पहला अपडेशन ये लेके आए हैं कि अगर आपका ऑथोराइज सिग्नेटरी नॉन इंडियन है और आप नॉन कोर अमेंडमेंट फील्ड में एप्लीकेशन लगा रहे हो, नॉन कोर अमेंडमेंट आप कर रहे हो, उस केस में जिप कोड मैंडेटरी हो जाएगा। विदाउट जिप कोड आपको सिस्टम अलाउ नहीं करेगा नॉन कोर अमेंडमेंट करने के लिए in case of if authorise signatory is not an Indian. तो ये हुआ रजिस्ट्रेशन में पहला चेंज जो इन्होंने किया है। दूसरा चेंज, दूसरा चेंज बात करता है रजिस्ट्रेशन कैंसिल होने के बाद। अगर असेसिंग ऑफिसर ने आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दिया है तो जब अब तक हम लोग रिवोकेशन की एप्लीकेशन लगाते थे तो हमारे पास एक मैसेज पॉपअप होता था। वो मैसेज ये बोलता था कि करंट डेट तक, जी हाँ करंट डेट तक, जिस डेट को हम रिवोकेशन की एप्लीकेशन लगा रहे हैं उस डेट तक की हमें सारी रिटर्न भरनी पड़ेगी। लेकिन हम उस डेट तक की रिटर्न भर ही नहीं पाते थे। हम रजिस्ट्रेशन जिस डेट को रिवोक हुआ था उसी पीरियड तक की रिटर्न भर पाते थे, तो इस वजह से हमारी एप्लीकेशन नहीं लग पाती थी, एप्लीकेशन में इश्यूज आते थे। बट अब वो जो मैसेज आएगा वो मैसेज ये आएगा, please file all the pending return till cancellation date. तो कैंसिलेशन डेट तक ही हमें अब हमारी रिटर्न फाइल करनी है। वो फाइल करने के बाद हम हमारी रिवोकेशन की एप्लीकेशन लगा सकते हैं। ये था रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड दूसरा अपडेट जो ये साइट पे लेके आए हैं। अब तीसरा अपडेट ये, ये लेके आए हैं कि ये बात करता है if SCN was issued to a person applying for registration on the ground of document submitted in support of principal place of business, in such case taxpayer were not able to submit the reply and when they were trying to upload new document on principal place of business tab and were trying to save and continue, system error was occurring, the issue is fixed, they will now be able to proceed and submit the application. इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है दोस्तों कि जब आप कभी रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करते थे, हम सबको पता है प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस की डिटेल देनी पड़ती थी, वहाँ हमें कुछ एक डॉक्यूमेंट्स अटैच करने पड़ते थे। अगर उन डॉक्यूमेंट्स के, के ऊपर डिपार्टमेंट की तरफ से कोई क्लेरिफिकेशन आती थी, हो सकता था डॉक्यूमेंट्स रीडेबल नहीं हो या जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड थे वो हमने अटैच नहीं करे हो, किसी भी तरीके की कोई भी क्लेरिफिकेशन डिपार्टमेंट जब माँगता था तो हमें फिर से जब नए डॉक्यूमेंट्स हम अपडेट करते थे वहाँ पे उसे सेव करके कंटिन्यू करने में हमें एरर का सामना करना पड़ता था। हालांकि मुझे रिसेंटली कभी भी ऐसी एरर का सामना नहीं करना पड़ा, बट अगर किसी को एरर का सामना करना पड़ा था तो इन फ्यूचर उनको अब वो एरर नहीं दिखेगी, वो आराम से नए डॉक्यूमेंट अपलोड करके प्रोसीड करके सबमिट कर सकते हैं। तो अगर डिपार्टमेंट से क्लेरिफिकेशन आती है प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस के डॉक्यूमेंट्स रिलेटेड, तो आप नए डॉक्यूमेंट अटैच करके अब अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करवा सकते हैं, आपके सामने कोई भी एरर नहीं आने वाली है। दोस्तों पहले एक ये रूल है कि पहले क्या होता था कि अगर आप कोर अमेंडमेंट में रजिस्ट्रेशन अमेंड कराना चाह रहे हैं और कोर अमेंडमेंट एप्लीकेशन फाइल कर रहे हैं तो आपकी डीम्ड अप्रूव हो जाती थी अगर पंद्रह दिन के अंदर अंदर फाइल नहीं होती थी तो। लेकिन अब वो डीम्ड अप्रूवल वाला ऑप्शन इन्होंने डिसेबल कर दिया है, जो कि मेरे हिसाब से एक पोर्टल पे पता नहीं सुधार है या नहीं है, बट असीसी को इससे काफ़ी तकलीफ होने वाली है। अब तक पंद्रह दिन में उनको अप्रूव करना रहता था, नहीं करते थे तो डीम्ड अप्रूव जाता था, तो असेसिंग ऑफिसर एक प्रेशर में रहता था कि भाई अगर मैंने नहीं किया डीम्ड अप्रूवल हो रहा है तो ये मेरे पार्ट पे एक कमी हो जाएगी और मेरे लिए एक ये माइनस पॉइंट हो जाएगा। बट अब असेसिंग ऑफिसर के लिए माइनस पॉइंट नहीं रहने वाला है, इससे I believe असेसीज जो है वो परेशान होने वाले हैं। ये थी रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड बात। अब हम बात करते हैं कॉम्पोजिशन टैक्स पेयर में क्या बदलाव आए हैं दोस्तों। तो पहला बदलाव है, if a tax payer had form C M P zero four withdrawal from composition in saved stage and they and then they change their email mobile through non-core amendment, they will now in such cases receive OTP on updated mobile number and email. ये क्या बोल रहा है दोस्तों? ये बोल रहा है कि जब हम C M P zero four भरते थे, C M P zero four क्या है कि हम कंपोजिशन से विड्रॉ कर रहे हैं, तो जब हम C M P zero four भरते थे बट उसको पूरा फिल नहीं किया, हमने सेव स्टेज में छोड़ दिया और उसके बाद हम नॉन कोर अमेंडमेंट के थ्रू हमारा ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर चेंज करने जा रहे हैं। इस केस में अब जो ओटीपी हमारे पास आएगा, जी हाँ, अब जो ओटीपी हमारे पास आएगा अमेंडमेंट करते टाइम और C M P zero four भरते टाइम, वो हमारे नए अपडेटेड मोबाइल नंबर पे आएगा, ना कि पुराने मोबाइल नंबर पे। तो this is a good move, ये काफ़ी अच्छा सुधार है पोर्टल पे। अब कॉम्पोजिशन में ही दूसरा जो सुधार आया है वो ये है, tax payer will be able to file form C M P zero two opting for composition again if previous application is rejected by tax officer for the same financial year. अब तक क्या दिक्कत आ रही थी कि अगर C M P zero two हम भर देते थे और ऑफिसर ने रिजेक्ट कर दी तो दोबारा भरने में हमें काफ़ी दिक्कत आती थी, दोबारा हम नहीं भर पा रहे थे सेम फाइनेंशियल ईयर के लिए। जैसे कि फाइनेंशियल ईयर मैं बीस इक्कीस की बात करूं तो इसकी ड्यू डेट ऑलरेडी निकल चुकी है, तीस जून दो हज़ार बीस थी। तो अब अगर आप सेम फाइनेंशियल ईयर के लिए वापस C M P zero two भर रहे हो तो आपके सामने ऐसी कोई एरर नहीं आएगी कि टैक्स ऑफिसर ने रिजेक्ट कर दी तो आप नहीं भर पाओगे, आप डेफिनेटली भर पाओगे दोस्तों।
फिर बात करते हैं while searching for composition tax payer, ये आई बिलीव कोई खास अपडेट है नहीं, ये आप पहले भी आप opt in opt out field से कंपोजिशन टैक्स पेयर सर्च कर सकते थे, तो इससे रिलेटेड है, इसमें कोई खास बदलाव आया नहीं है। थर्ड जो आया है वो आया portal capacity से, ये बहुत बड़ी अपडेट है। आई बिलीव इससे जो पोर्टल हैंग हो जाता था, हम रिटर्न नहीं भर पाते थे, हमें वेट करना पड़ता था, वो शायद अब कम वेट करना पड़े। आप सबने देखा होगा, ये सबसे पहले रीड करते हैं, GST portal capacity has been increase to three lakh user from one point five lakh user. जब भी हम रिटर्न भरते थे लास्ट डेट के आसपास, तो हमारे सामने बहुत बार एक मैसेज आता था विंडो पे कि आप आपके टर्न का वेट करो, अभी डेढ़ लाख सब, अभी डेढ़ लाख असेसीज अपनी रिटर्न भर रहे हैं। तो हमारा नंबर उन डेढ़ लाख में नहीं आता था, तो हमें वेट करना पड़ता था। बट अब वो मैसेज डेढ़ लाख की जगह तीन लाख आने वाला है। कहने का मतलब अब तीन लाख असेसी एक साथ पोर्टल पे लॉगिन कर सकते हैं, एक साथ रिटर्न भर सकते हैं। तो डेफिनेटली जो पहले हमारा वेटिंग टाइम था वो अब आधा ही होने वाला है। बट स्टिल मैं ये कहूँगा ये तीन लाख से भी क्या होगा, हमें वेट ही क्यों करना पड़े, पोर्टल को ऐसा क्यों नहीं बनाया जाए कि ये सामने हमारे विंडो पे ये ऑप्शन ही नहीं आए कि please wait, you are in queue and something short of time, directly हम लॉगिन कर पाए, चाहे हम लास्ट डेट को भर रहे हो, लास्ट डे के एक आधे दिन पहले भर रहे हो, because last day is also a day for us. ये नहीं बोला जा सकता कि last day, last date is not the date for filing the return. अगर लास्ट डेट आपने दी है तो उस दिन भी हमें पूरे चौबीस घंटे का समय मिलना चाहिए। तो यहाँ सरकार को सोचना चाहिए कि यहाँ डेढ़ से तीन लाख में भी कुछ नहीं खास होने वाला है। यहाँ पे उनको कुछ ऐसा सिस्टम अडॉप्ट करना चाहिए, इतनी ऐसी अपडेट लानी चाहिए कि एसएससी को एक सेकंड का वेट नहीं करना पड़े, जैसे ही लॉगिन पे क्लिक करे उसका सिस्टम तुरंत लॉगिन हो जाना चाहिए। बट ठीक है, धीरे धीरे इंप्रूवमेंट हो रहे हैं। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो जो अपडेट से रिलेटेड बात कर रही थी जीएसटी सिस्टम में। ये कोई लॉ कानून में कोई बदलाव नहीं है, ये सिंपल से टेक्निकल इश्यूज हैं जो टेक्निकल इश्यूज ये धीरे धीरे इंप्रूव किए हैं और आशा करते हैं कि फ्यूचर में और ये टेक्निकल इश्यूज ऐसे इंप्रूव करते रहेंगे। तो दोस्तों इसी के साथ आज का मैं ये वीडियो यहाँ पे साइन ऑफ करता हूँ। मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नई नोटिफिकेशन, किसी नई जानकारी के साथ, किसी नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।